तुला राशि सितंबर 2021 में तीन राजयोग मिल करके बनाएंगे आपके बिगड़े काम। मित्रों नमस्कार, Nav Gyan Jyotish चैनल आप सभी दर्शकों का हार्दिक स्वागत करता है। आज चर्चा करेंगे तुला राशि के जातकों को किस प्रकार से सितंबर 2021 में अच्छे रिजल्ट मिलेंगे, कौन-कौन से राजयोग बन रहे हैं। तो सबसे पहली चीज़ ये आप समझ लीजिए कि शुरुआत के पाँच दिन आपके लग्नेश नीच के अवश्य रहेंगे, बारहवें भाव में रहेंगे। उसके बाद ये अपनी ही राशि में लग्न में विराजमान होकर के मालव्य नाम का राजयोग बना देंगे, जिसके फलस्वरूप पहली चीज़ तो आप यदि अस्वस्थ थे, किसी भी प्रकार की स्वास्थ्य से संबंधित समस्या चल रही थी, वह आपकी सॉल्व हो जाएगी। स्वास्थ्य आपका अच्छा रहेगा, मान सम्मान यश कीर्ति की प्राप्ति होगी। इस प्रकार के योग शुक्रदेव यहाँ पर बना देंगे, ये सभी समस्याएं आपकी दूर होंगी। दूसरी चीज़, शनि महाराज ये शश नाम का राजयोग ऑलरेडी बना करके बैठे हैं, शत्रुहंता योग भी बनाए हुए हैं, शत्रुओं का विध्वंस होना। गुरु महाराज भी नीच भंग राजयोग बनाए हुए हैं। साथ ही साथ जिनकी दृष्टि आप सप्तम जा रही है उच्च स्थान पे, कर्म भाव पे, जिसके फलस्वरूप जो लोग नौकरी कर रहे हैं नौकरी में प्रमोशन होना, सैलरी में इंक्रीमेंट होना, इस तरीके के योग बने हुए हैं। यदि आप ट्रांसफ़र चाहते हैं तो शानदार समय है, प्रयत्न करिए। ट्रांसफ़र के योग भी बने हुए हैं, कहीं ना कहीं आपका ट्रांसफ़र मनचाही जगह पर हो सकता है। थोड़ा समस्या एक ही नज़र आ रही है कि जो भाग्य के स्वामी हैं बुध महाराज अपनी ही राशि में बारहवें स्थान में बैठे हुए हैं, तो भाग्य का पाया सामान्य रहेगा, बहुत अच्छा आप नहीं कह सकते हैं। लेकिन यदि आप यात्रा करेंगे, यानी कि देश विदेश कहीं जाना चाहते हैं, तो उसके लिए बहुत अच्छा समय है। आप प्रयत्न करिए, यात्राएं आप कर सकते हैं और यात्राओं से भरपूर मात्रा में लाभ होगा। किसी भी क्षेत्र में आप हों, चाहे नौकरी करते हों या व्यापार करते हों, लाभ के स्वामी सूर्य महाराज अपने ही स्थान पे यानी ग्यारहवें स्थान पे भ्रमण कर रहे हैं, जिसके फलस्वरूप भारी मात्रा में इनकम होना, इस तरीके के योग बने हुए हैं। अगर बात करें विद्यार्थियों की, तो विद्यार्थियों के लिए समय की चाल बहुत उत्तम है, कहीं पर कोई दिक्कत नज़र नहीं आ रही है। आपके करियर में लगातार उन्नति देखने को मिलेगी। किंतु प्रेमी जोड़ों के लिए समय की चाल उत्तम नहीं है। वाणी पर नियंत्रण रखिएगा, अन्यथा मनमुटाव हो जाना, प्रेम संबंध टूट जाना, इस तरीके के योग बने हुए हैं। अब एक बड़ा दुर्योग और भी बना हुआ है, वह यह है कि जो महिलाएं गर्भवती हैं उनको चाहिए कि वो अपना थोड़ा ध्यान रखें, क्योंकि पंचम भाव पे सूर्य और मंगल की सीधी दृष्टि आ रही है, जिसके फलस्वरूप कहीं ना कहीं गर्भहानि हो जाना, इस तरीके के योग बने हुए हैं।
तो यदि आप गर्भवती हैं तो आपको चाहिए ओम शं शनिश्चराय नमः इस मंत्र का अधिक से अधिक जप करें, या शनिवार मंदिर जा करके शनिवार शनिवार को चारमुखी दीपक जलाएं तो आपके लिए बेहतर रहेगा। बात करें अगर वैवाहिक जीवन की तो समय की चाल बहुत अच्छी है। पत्नी या पति के माध्यम से लाभ होना, देश विदेश से लाभ होना, इस तरीके के योग पूरा माह बने रहेंगे। तो कहने का मतलब यह है धन की कमी किसी भी प्रकार से इस महीने आपको परेशान नहीं करेगी। समय की चाल ज़बरदस्त है, इसका आपको सदुपयोग करना चाहिए। यदि आप व्यापारी हैं तब तो बहुत अच्छी बात है, किंतु यदि आप व्यापार करने की सोच रहे हैं तो तीन राजयोग मिल रहे हैं इस माह। नीच भंग राजयोग मिल रहा है, बुध भी नीच भंग राजयोग बनाए हैं, गुरु भी बनाए हैं। मालव्य नाम का राजयोग मिल रहा है, शश नाम का राजयोग मिल रहा है, तीन तीन राजयोग मिल रहे हैं। आपको तुरंत व्यापार शुरू कर देना चाहिए क्योंकि समय की चाल बहुत अच्छी है। अब अंत में अगर बात करें कि सावधानी आपको क्या रखनी चाहिए, तो सावधानी आपको सिर्फ एक रखनी है कि राहु महाराज अष्टम भाव में विराजमान हैं, यह शुभ संकेत नहीं है। तो यदि आप वाहन वगैरह सेल्फ ड्राइव करते हो तो आपको चाहिए कि वाहन आप संभल करके चलाएं। और भी ज़्यादा शुभ परिणाम प्राप्त करने के लिए आपको एक उपाय भी करना चाहिए, ओम शुम शुक्राय नमः, ओम शुम शुक्राय नमः। इस मंत्र का या तो आप जप करें, या यदि आप शुक्रवार का व्रत रखते हैं या रखती हैं तो आपको किसी भी प्रकार की कोई भी चिंता की आवश्यकता नहीं है। समय की चाल बहुत उत्तम है, हर काम में सफलता मिलना, लाभ मिलना, इस तरीके के योग बने हुए हैं। इस सितंबर 2021 बहुत कुछ आपको मिलने वाला है। यदि आप प्रयत्न कर ले जाते हैं तो आप हर काम में सफलता हासिल कर लेंगे। तो उम्मीद है वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिएगा। सार्वजनिक प्रश्न है तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करना बिल्कुल मत भूलिएगा। मयंक त्रिपाठी को अनुमति दीजिए, कल पुनः उपस्थित होंगे अन्य वीडियो में, अगली राशि की चर्चा करेंगे। नमस्कार।